अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my YouTube channel, it's me Sumaira Shahzad. तो आज की वीडियो जो है वो वेट लॉस जर्नी के बारे में है। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। मेक श्योर करें आप इस वीडियो को एंड तक देखें। इसके अंदर मैं आप लोगों के साथ बहुत इंपॉर्टेंट डाइट प्लान शेयर करने वाली हूँ। Before going into the detail सबसे पहले देख लेते हैं बैलेंस डाइट के सेवन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स कौन से हैं। It contain carbohydrates, proteins, fats, vitamins, minerals, dietary fibres and water. तो ये सात इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स होते हैं किसी भी डाइट के अंदर जिनका बहुत कम या बहुत ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो आपकी बॉडी को और आपकी हेल्थ को इफ़ेक्ट कर सकता है। तो इन सब की बैलेंस रेशो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा जी, सेवन इंग्रेडिएंट्स के बाद जब आप कोई भी डाइट प्लान फॉलो करें तो आपने पांच बातों को जहन में ज़रूर रखना है। You have to drink eight to ten glasses of water in order to stay hydrated, ताकि आपकी बॉडी के अंदर पानी की कमी ना हो। शुगर बिल्कुल नहीं लेनी, less salt intake, portion control बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कितनी खुराक आप ले रहे हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो आप मल्टीविटामिन्स भी ले सकते हैं according to recommendation of your physician, doctor की मशवरे से। uh, उसके अलावा जो है पिंक हिमालयन सॉल्ट यहाँ पे मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। This is very important. ये क्लेम करता है कि आपके ब्लड प्रेशर को लोअर करेगा, ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है, आपके वाटर कंटेंट को रेगुलेट करता है, बोन्स को स्ट्रॉन्ग करता है और गॉइटर से प्रिवेंट करता है। अगर आप चाहें तो आप इसको भी अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। अब आते हैं डाइट प्लान की तरफ। At five thirty A M I am going to have either lemon water पीती हूँ या फिर मैंने मोरिंगा वाटर जो है उसको यूज़ किया है अल्टरनेट डेज़ पे, मतलब एक दिन लेमन वाटर, अगले दिन मोरिंगा वाटर। तो यहाँ पे सिंपल एक ग्लास पानी जो है मैंने नीम गर्म ले लिया और उसके अंदर हाफ़ लेमन को मैंने स्क्वीज़ किया है। इसमें मैंने कोई हनी वगैरह ऐड नहीं किया क्योंकि मुझे लेमन से कोई एलर्जी नहीं होती। अगर आपको लेमन सूट नहीं करता तो आप हनी ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा चिल्तन प्योर का यहाँ पे मोरिंगा जो है पाउडर मैंने यूज़ किया अल्टरनेट डेज़ पे। मोरिंगा को इसी तरह से मैंने नीम गर्म ग्लास के अंदर वन हाफ़ टेबल स्पून आप उसमें ऐड करेंगे और इस तरह से आप उसको ले लेंगे। फाइव फोर्टी से सिक्स ए एम के दौरान मैंने हल्की फुल्की ट्वेंटी मिनट्स के लिए या तो वॉक करनी है या फिर उसको भी आप कार्डियो कर सकते हैं। उसके बाद बारी आती है ब्रेकफास्ट की। तो मैंने दो ऑप्शन यहाँ पे आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। ब्रेकफास्ट लेना है सेवन थर्टी पे। पहली ऑप्शन ओट्स की है, दूसरी ऑप्शन के अंदर आप ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं, साथ उसके वन एग वाइट और दोनों के साथ आपने one cup of green tea लेना है। जो ओट्स मैंने यूज़ किए हैं वो है क्वेकर के ओट्स और उसके लिए मैंने वाटर सिंपल बॉईल कर लिया और उसके अंदर four tablespoon of white oats add किए और सिंपल आपने उसको फाइव मिनट्स के लिए कुक कर लेना है, कोई शुगर वगैरह उसमें ऐड नहीं करनी।
मीठा या फ्लेवर देने के लिए आप नेचुरल शुगर्स की तरफ जाएंगे, जैसा कि मैंने ओट्स के ऊपर यहाँ पे ड्राइड एप्रिकॉट्स यूज़ की हैं। आप हाफ बनाना बनाना भी यूज़ कर सकते हैं। You can also go for the strawberries, जो भी सीजनल फ्रूट हो। सेकंड यहाँ पे एक ब्राउन ब्रेड का स्लाइस है और एक कंप्लीट होल एग है, साथ ही सेवन एलमंड्स हैं। अब बात करते हैं स्नैक टाइम की। At ten A M snack time में आप कोई भी मीडियम साइज़ का एप्पल या कोई भी फ्रूट ले सकते हैं। सेकंड ऑप्शन ड्राई फ्रूट्स की है। थर्ड ऑप्शन में आप पॉपकॉर्न वगैरह या कुछ भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो है आलमंड्स मेरे फेवरेट हैं, तो मैं इनको जो है वो ले लेती थी एज अ स्नैक। अब बारी आती है लंच टाइम की, जो है एक बजे। तो ऑप्शन है chicken breast piece plus salad plus mint chutney. Option two boiled chana plus one chicken nugget plus salad. Option three में half roti plus three tablespoon any cooked vegetable सब्ज़ी प्लस मिंट वगैरह या सैलेड ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चिकन जो है उसको, जो चिकन रोस्ट के कुछ पीसेस हैं, ये सारे नहीं लेने, इसमें से कुछ हैं। इसके अलावा लंच की और ऑप्शन है, चिक पी सैलेड है, चिक चिकन बॉल्स हैं जो रेडीमेड आते हैं, उसमें बिल्कुल हल्का सा ऑयल डाल के आपने उसको फ्राई कर लेना है। और ये जो चना चाट है इसमें जो है ब्लैक चिक पीस हैं, अनियन है, टमाटो है और साथ ही साथ इसके अंदर मैंने थोड़ा सा लेमन स्क्वीज़ किया हुआ है। सेकंड ऑप्शन में कैप्सिकम है, वन टमाटो है, चिकन चीज़ बॉल्स हैं, straw mushrooms, black olives, green olives, five five measured करके क्वांटिटी लेनी है, बहुत ज़्यादा एक्सेस क्वांटिटी इसकी नहीं ले लेनी। और इसके ऊपर आप थोड़ी सी ब्लैक पेपर, सम सॉल्ट और थोड़ा हाफ टेबल स्पून या टी स्पून जो है ऑलिव ऑयल जो है उसमें आप इसको हल्का सा नॉन स्टिक पैन में करेंगे तो ये बहुत ज़बरदस्त आपकी लंच ऑप्शन रेडी हो जाएगी। अब आते हैं सेकंड जो स्नैक टाइम है, that is at four P M. Option one, one cup of green tea plus two digestive के बिस्किट्स। ऑप्शन टू में आप स्ट्रॉबेरी की स्मूदी ले सकते हैं लो फैट मिल्क के साथ। ऑप्शन थ्री में आप कोई सा भी फ्रूट ले सकते हैं, वाटरमेलन या इस तरह से जो भी अवेलेबल हो। तो यहाँ पे लेमन ग्रास टी मैं ले रही हूँ, फ्रेश जो लेमन ग्रास होती है उसको मैंने कट किया और पानी के अंदर सिंपल बॉईल कर लिया है। इसके अलावा जो है या आप वाटरमेलन ले सकते हैं, कोई भी सीजनल फ्रूट, ग्रेप फ्रूट जूस भी आप ले सकते हैं। This is one of my favourite. अगर कई लोगों को वो कड़वा लगता है या उस तरह से तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। Dinner time will be at seven thirty P M. Option one में boiled dal, any of your choice plus salad. Option two में mushroom plus chicken plus olives, cucumber plus tomato, lettuce salad. और ऑप्शन थ्री में chicken breast plus one slice of brown bread या ग्रीन चटनी, कुछ भी इस तरह से हल्का फुल्का। This is basically a protein rich diet जिसके अंदर फैट्स भी हैं और मैंने कार्ब्स को बहुत कम करने की कोशिश की है। तो डिनर जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कैप्सिकम है, टमाटो है, दाल है और उसको ले सकते हैं। या ये ऑप्शन है जिसमें चिकन के दो पीसेस हैं, ब्लैक ऑलिव्स हैं, ग्रीन ऑलिव्स हैं और साथ ही साथ जो है हमारे पास बॉइल्ड थोड़ी बहुत जो स्पिनच है और साथ ही <clears throat> हमारे पास बॉइल्ड स्पिनच को लिया हुआ है और उसको हल्का सा मैंने ऑयल के अंदर one table teaspoon olive oil के अंदर उसको सौते कर लिया है। तो आप इस तरह से कुछ भी हल्का फुल्का सा बना सकते हैं। मेक श्योर करें कि कार्बोहाइड्रेट्स की क्वांटिटी या कार्ब्स की क्वांटिटी कम से कम हो। यहाँ पे जो है करेले और प्याज की सब्ज़ी बनी हुई है, साथ चिकन का पीस है और ब्राउन ब्रेड का सिर्फ एक स्लाइस है। तो पोर्शन कंट्रोल करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। विंटर के अंदर आप कोई भी चिकन वेजिटेबल सूप ले सकते हैं। एट एट पी एम जो है one cup of green tea, ताकि जितना भी दिन में खाया है उन सबको जो है हम अगर एक्सेस है कुछ तो उसको हम बर्न कर सकें और हमारे मेटाबॉलिज्म को स्ट्रॉन्ग कर सकें। पेशावरी कहवा यहाँ पे मैं ले रही हूँ और इसके अंदर मैंने बिल्कुल भी शुगर ऐड नहीं की। इस पूरे डाइट प्लान के अंदर मैंने कोई भी वाइट जो शुगर है उसको ऐड नहीं किया, ना ही कोई ब्राउन शुगर। कभी कभी एक्सपेरिमेंट करने को भी दिल चाहता है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ब्राउन ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं, कुछ वेजिटेबल्स और चीज़ उस पर ऐड करके तो उसको जो है पिज़्ज़ा टॉपिंग के साथ थोड़ा बहुत आप ले सकते हैं। Sunday will be a cheat day, तो चीट डे पे आप लें, लेकिन उसमें भी आप लोगों ने बहुत ज़्यादा डाइट का ख्याल रखना है कि कोई कोल्ड ड्रिंक, कोई फ्राइज़, बर्गर वगैरह नहीं लेना। हॉट विंग्स या चिकन या प्रोटीन ले सकते हैं जिसमें थोड़ा बहुत फ़ैट वगैरह भी होता है। तो इस तरह से साथ ही साथ अपने मल्टीविटामिन्स को और कैल्शियम डोज़ को आपने नहीं भूलना। तो ये है मेरा डाइट प्लान। होपफुली आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। कुछ मैंने बिफ़ोर और आफ्टर की पिक्चर्स भी इंसर्ट की हैं ताकि आप लोगों को डिफरेंस नज़र आ सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।